Hello everyone, welcome to Engineer Tree. मैं हूं सुमित। आज हम डिस्कस करेंगे परसेंटेज पार्ट फोर। इससे पहले मैंने परसेंटेज के लिए तीन और वीडियो प्रोवाइड किए हुए हैं, तो आपने हमारे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखे हुए हैं तो पहले उन्हें वॉच कर लें, उसके बाद आप इस वीडियो को देखें, क्योंकि हो सकता है इस वीडियो को आप डायरेक्ट देखें तो आपको जो कंसेप्ट है वो सारे क्लियर ना हो, आपको कुछ कन्फ्यूज़न हो। प्रीवियस वीडियोस की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से जाके आप उसे वॉच कर सकते हैं, या फिर आप उसे हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वॉच कर सकते हैं। चैनल की प्लेलिस्ट में आपको अदर सब्जेक्ट के वीडियो भी मिल जाएंगे। GATE के लिए, GATE EC के लिए हमने ऑलरेडी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा सिलेबस कवर करा रखा है, तो काफ़ी सारा मटेरियल आपके पास देखने के लिए, तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके हमारे बाकी के वीडियो भी वॉच कर सकते हैं। अगर आप नए हैं, हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो पहले इसे सब्सक्राइब कर लें एंड जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है आपको बगल में उसे भी प्रेस कर दें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं अदर सोशल प्लेटफॉर्म पे, Facebook, twitter पे, तो इन सब प्लेटफॉर्म की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से जाके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। आप हमारा Facebook ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, Facebook ग्रुप की लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। परसेंटेज, यहाँ पे परसेंटेज के कुछ और कंसेप्ट देखते हैं हम। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है n equal to x multiplied by y। यहाँ पे जो n है वो एक क्वांटिटी है, एक नंबर है जो कि इक्वल है x इंटू वाई के। यहाँ पे x एंड y भी हमारे पास कोई नंबर है, कोई क्वांटिटी है। इस टाइप का एग्जांपल मैंने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ था, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है। वहाँ पे मैंने लिया था x multiplied by y equal to constant. यहाँ पे मैं ले रहा हूँ n। यहाँ पे जो n है ये कांस्टेंट वैल्यू नहीं है। जब यहाँ पे हम कांस्टेंट वैल्यू ले रहे थे तो वहाँ पे हमने क्या देखा था कि जैसे ही हम x को इंक्रीज़ करते थे तो यहाँ पे y जो था वो ऑटोमेटिकली डिक्रीज़ हो रहा था। इसी तरह से अगर हम x को डिक्रीज़ कर रहे थे तो जो हमारा y है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो रहा था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे अगर हम x को इंक्रीज़ करेंगे तो हमारी जो क्वांटिटी है n वो भी इंक्रीज़ होगी। यहाँ पे अगर हम x को डिक्रीज़ करेंगे तो यहाँ पे जो हमारी क्वांटिटी है वो भी जो है डिक्रीज़ होगी। अब यहाँ पे कितना इंक्रीमेंट होगा या फिर कितना डिक्रीमेंट होगा, इस पे बेस काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किस तरह से आगे एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाऊंगा। फिलहाल हम कंसेप्ट समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर क्वेश्चन में मेंशन है कि जो हमारा x है वो इंक्रीज़ हो रहा है टेन परसेंट एंड जो y है हमारा वो इंक्रीज़ हो रहा है टेन परसेंट, तो जो ओवरऑल क्वांटिटी होगी हमारी n, उसमें कितना इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। या फिर ऐसा भी पूछा जा सकता है कि जो n है उसमें क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, n इंक्रीज़ होगा या फिर डिक्रीज़ होगा। अगर इंक्रीज़ होगा तो कितने परसेंट से इंक्रीज़ होगा, अगर डिक्रीज़ होगा तो कितने परसेंट से डिक्रीज़ होगा। तो चलिए इसे सॉल्व करके देख लेते हैं। X टेन परसेंट इंक्रीज़ हो रहा है। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में कॉन्सेप्ट ऑफ मल्टीप्लायर बताया था, वहाँ पे मैंने आपको बताया था अगर कोई नंबर टेन परसेंट से इंक्रीज़ होता है तो इसका मतलब है उस नंबर में हम मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट वन।
तो यहाँ पे मैंने 1.1x लिखा। इसी तरह से y भी जो है 10% इंक्रीज हो रहा है तो मैंने इसे लिखा 1.1y एंड यहाँ पे हमें मिल रही है new quantity that is n dash. अब यहाँ पे जब हम सॉल्व करेंगे इसे तो मुझे मिलेगा n dash equal to one point two one. मैंने 1.1 एंड 1.1 को मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिल रहा है 1.21। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स वाई जो था हमारा वो इक्वल था एन के, तो यहाँ पे मैंने लिखा n dash equal to one point two one n. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो न्यू क्वांटिटी हमें मिल रही है वो प्रीवियस क्वांटिटी से 1.21 टाइम्स ज़्यादा है। एंड इसका मतलब मैंने आपको बताया हुआ था कंसेप्ट ऑफ मल्टीप्लायर में 1.21 का मतलब होता है 20 पर 1.21 का मतलब होता है 20% का इंक्रीमेंट, सॉरी 21% का इंक्रीमेंट। तो यहाँ पे हमें 21% का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। इसी तरह से अगर क्वेश्चन में मेंशन होता x जो है हमारा वो 10% इंक्रीज हो रहा है एंड y जो है हमारा वो 20% इंक्रीज हो रहा है, तो ओवरऑल जो क्वांटिटी होगी हमारे पास n या जो नंबर होगा हमारे पास n, उसमें इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो इसे हम सॉल्व करके देखते हैं। 10% इंक्रीमेंट का मतलब होता है 1.1x। इसी तरह से y में 20% का इंक्रीमेंट हो रहा है तो इसका मतलब होगा 1.2y। तो हमें मिलेगी new quantity that is n dash. अब यहाँ पे जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो मुझे मिलेगा n dash equal to one point three two x y. यहाँ पे एक्स वाई जो है वो एन के इक्वल है, तो यहाँ पे मुझे मिलेगा n dash equal to one point three two n. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.32 से मल्टीप्लाई हो रहा है एन में, इसका मतलब है हमारी जो न्यू क्वांटिटी होगी वो 32% ज़्यादा होगी प्रीवियस क्वांटिटी से। तो यहाँ पे जब हम इंक्रीमेंट कर रहे हैं एक्स में 10% का एंड वाई में 20% का, तो हमें ओवरऑल इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है 32%। तो वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, ये कंसेप्ट किस तरह से यूज़ होता है एग्जाम्पल के थ्रू मैं आगे आपको समझाऊंगा। यहाँ पे हमारे पास एक और कंसेप्ट है, अगर हमारे पास कोई क्वांटिटी है m x plus y के फॉर्म में, तो यहाँ पे हम इसे किस तरह से सॉल्व करते हैं देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर क्वेश्चन में दिया होता कि हमारी जो क्वांटिटी है x वो 10% इंक्रीज हो रही है एंड y जो है वो, वो भी 10% इंक्रीज हो रहा है, तो ओवरऑल m पे इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो हम इसे किस तरह से सॉल्व करते हैं ये भी हम देखते हैं। X जो है वो 10% इंक्रीज हो रहा है, y भी यहाँ पे 10% इंक्रीज हो रहा है, तो मैंने इसे लिखा 1.1x एंड 1.1y, तो हमें न्यू क्वांटिटी मिलेगी m डैश। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ही में हमारे पास जो कॉमन है वो है 1.1, तो मैंने 1.1 को कॉमन निकाला तो मुझे मिलेगा 1.1 x प्लस वाई।
अब यहाँ पे x प्लस वाई इक्वल था हमारे पास m के, तो मैंने इसे लिखा m dash equal to one point one m। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारी न्यू क्वांटिटी होगी वो प्रीवियस क्वांटिटी से 1.1 टाइम्स ज़्यादा है। इसका मतलब है यहाँ पे जो प्रीवियस क्वांटिटी से इंक्रीमेंट हो रहा है वो हो रहा है 10% का। तो इस तरह से हम जो इस तरह के क्वेश्चन होते हैं उन्हें सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे जो आपको समझने वाली चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर क्वेश्चन में दिया होता कि हमारा जो x है वो 20% इंक्रीज़ हो रहा है एंड y जो है हमारा वो 10% इंक्रीज़ हो रहा है, तो ओवरऑल इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा m पे। तो यहाँ पे 20% इंक्रीमेंट को मैंने लिखा 1.2x एंड 10% इंक्रीज हो रहा है y में, तो मैंने इसे लिखा 1.1y। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इस इक्वेशन में हमारे पास कुछ भी कॉमन नहीं है ऐसा जिसे निकालने के बाद मुझे x प्लस वाई मिले। अगर x प्लस वाई मिलता तो यहाँ से हमें पता चल जाता कि हमारी जो न्यू क्वांटिटी होगी वो ओल्ड क्वांटिटी से कितने परसेंट ज़्यादा है या फिर कम है। तो यहाँ पे हमें तो यहाँ पे हमारे पास कुछ भी कॉमन निकल के नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे हमारे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा कांट डिटरमिन। तो इस टाइप के क्वेश्चन जहाँ भी आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ पे हमारी जो क्वांटिटी होगी या फिर जो भी नंबर होगा वो होगा x प्लस वाई के फॉर्म में, एंड यहाँ पे x एंड y में डिफरेंट टाइप के इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट देखने को मिल रहे हैं, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा कांट डिटरमिन। अगर क्वेश्चन में दिया होता कि हमारा जो x है वो डिक्रीज हो रहा है 10% से एंड y जो है वो भी डिक्रीज हो रहा है 10% से, तो ओवरऑल इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा m पे। तो यहाँ पे मैंने लिखा m dash equal to ten percent decrease का मतलब होता है 0.9x। इसी तरह से y में 10% का डिक्रीज हो रहा है तो यहाँ पे मैंने इसे लिखा 0.9y। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉमन निकल के आ रहा है 0.9, तो फिर मैंने 0.9 को कॉमन निकाला तो मुझे मिल रहा है m dash equal to zero point nine x plus y. तो यहाँ से मुझे मिल रहा है m dash equal to zero point nine m। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं m में मल्टीप्लाई हो रहा है 0.9 का, 0.9 1 से कम है तो यहाँ पे हमारे पास डिक्रीमेंट देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे डिक्रीमेंट देखने को मिल रहा है हमें 10% का। कॉन्सेप्ट ऑफ मल्टीप्लायर में मैंने आपको बताया हुआ था कि किस तरह से इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट को हम मल्टीप्लायर के थ्रू एक्सप्रेस कर सकते हैं परसेंटेज में, तो आप उस वीडियो को देख लेंगे तो सारे जो कंसेप्ट है वो आपके क्लियर हो जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे जो एक और इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट है वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर हमारे पास कोई नंबर है या फिर कोई क्वांटिटी है m equal to two x plus y के फॉर्म में, तो हम इसे किस तरह से सॉल्व करते हैं। यहाँ पे अक्सर कन्फ्यूजन होता है, इसीलिए मैंने इसे नोट में मेंशन किया हुआ है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे कहता कि जो हमारा x है वो 10% से इंक्रीज़ हो रहा है एंड y जो है हमारा वो भी 10% से इंक्रीज़ हो रहा है, तो ओवरऑल m पे इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा।
तो यहाँ पे अभी मैंने प्रीवियस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाया आपको, दोनों में टेन परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा था, तो इसका मतलब है वहाँ पे वन पॉइंट वन कॉमन निकलेगा, तो यहाँ पे टेन परसेंट का इंक्रीमेंट होगा, लेकिन यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो अक्सर स्टूडेंट क्या करते हैं, टेन परसेंट में टू का मल्टीप्लाई करते हैं और आंसर टिक करके आते हैं ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीमेंट। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, मैं आपको करके दिखा देता हूँ। एक्स में टेन परसेंट इंक्रीमेंट का मतलब है वन पॉइंट वन एक्स, इसी तरह से वाई में टेन परसेंट इंक्रीमेंट का मतलब है वन पॉइंट वन वाई। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं वन पॉइंट वन कॉमन निकलेगा तो मुझे मिलेगा two in bracket two x plus sorry two in bracket x plus y which is equal to m. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे एम डैश मिलेगा वन पॉइंट वन एम। तो यहाँ से देख के हम बता सकते हैं कि जो हमारा एम डैश होगा उसमें टेन परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा है। तो इस तरह से आपको सारे कंसेप्ट याद रखना है। इन कंसेप्ट के बेस पे क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं वो भी हम देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको एक रेक्टेंगुलर दिया हुआ है एंड रेक्टेंगुलर की लेंथ एंड विड्थ दी हुई है आपको, एंड क्वेश्चन में वहाँ पे आपसे कहा जाए कि लेंथ में इंक्रीमेंट हो रहा है, विड्थ में इंक्रीमेंट हो रहा है या फिर डिक्रीमेंट हो रहा है, एंड उसके अकॉर्डिंग आपसे पूछा जाए कि एरिया एंड पेरीमीटर में क्या इफेक्ट पड़ेगा लेंथ एंड विड्थ के इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट होने की वजह से। तो यहाँ पे हमारा जो ये कंसेप्ट है जो अभी मैंने आपको बताया ये यूज़ होगा। किस तरह से मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर क्वेश्चन में दिया हो कि जो रेक्टेंगुलर है उसकी लेंथ में इंक्रीमेंट हो रहा है टेन परसेंट का एंड विड्थ में यहाँ पे इंक्रीमेंट हो रहा है ट्वेंटी परसेंट का, तो इसका ओवरऑल इफेक्ट क्या पड़ेगा इसके एरिया पे। एरिया इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा, अगर इंक्रीज होगा तो कितने परसेंट से इंक्रीज होगा, अगर डिक्रीज होगा तो कितने परसेंट से डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे हम इसे सॉल्व करके देखते हैं। एल में टेन परसेंट इंक्रीमेंट का मतलब होता है वन पॉइंट वन एंड विड्थ में यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा है, इसका मतलब है वन पॉइंट टू। तो जब हम वन पॉइंट वन को वन पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो आंसर है वो यहाँ से निकल के आ जाएगा। इसी तरह से क्वेश्चन में ऐसा भी दिया हो सकता है कि जो हमारी लेंथ है वो इंक्रीज़ हो रही है थर्टी परसेंट एंड जो हमारा विड्थ है वो डिक्रीज़ हो रहा है ट्वेंटी परसेंट। तो इसका ओवरऑल इफेक्ट क्या पड़ेगा एरिया पे। थर्टी परसेंट इंक्रीमेंट का मतलब होता है one point three and twenty percent decrement का मतलब होता है हमारे पास जीरो पॉइंट एट। तो यहाँ पे वन पॉइंट थ्री को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट एट से तो हमें मिलेगा वन पॉइंट जीरो फोर। तो यहाँ से आप देख के बता सकते हैं कि जो हमारा एरिया है वो इंक्रीज़ हो रहा है फोर परसेंट। तो इस तरह से हम ये जो कंसेप्ट है इसे यूज़ करके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब हम प्रीवियस एग्जांपल में पहुंचते हैं। इंक्रीज़ हो रहा था हमारे पास लेंथ टेन परसेंट एंड जो विड्थ थी वो इंक्रीज़ हो रही थी ट्वेंटी परसेंट। एंड इसके लिए अगर पूछा जाता कि इसका ओवरऑल इफेक्ट क्या पड़ेगा पेरीमीटर पे। तो पेरीमीटर होता है हमारे पास रेक्टेंगुलर का P equal to two L plus W. यहाँ पे L है लेंथ एंड W है हमारे पास विड्थ एंड P जो है वो पेरीमीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो इक्वेशन है वो m equal to two x plus y के फॉर्म में कन्वर्ट हो गई है। एंड यहाँ पे x में इंक्रीमेंट बोल रहा है टेन परसेंट एंड y में इंक्रीमेंट बोल रहा है ट्वेंटी परसेंट, मतलब L में इंक्रीमेंट बोल रहा है टेन परसेंट एंड W में इंक्रीमेंट बोल रहा है ट्वेंटी परसेंट। तो आप देख सकते हैं दोनों ही क्वांटिटी में जो इंक्रीमेंट हो रहा है वो डिफरेंट हो रहा है। तो इस केस में मैंने अभी आपको बताया कि जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा कांट डिटरमिन। अगर यहाँ पे इंक्रीमेंट सेम होता तो यहाँ पे जो पेरीमीटर है उसमें हम चेंजेस बता पाते कि कितने चेंजेस हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर कहा जाता कि लेंथ जो है वो टेन परसेंट इंक्रीज हो रही है एंड विड्थ भी यहाँ पे टेन परसेंट इंक्रीज हो रही है, तो हमारा जो पेरीमीटर है वो भी टेन परसेंट यहाँ पे इंक्रीज हो जाता। तो इस कंसेप्ट को यूज़ करके हम इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हम कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं जहाँ पे ये कंसेप्ट यूज़ होता है। यहाँ पे हमारे पास एक और एग्जांपल है। क्वेश्चन में दिया हुआ है if radius of circle is increase by ten percent then find change in area and perimeter of circle. यहाँ पे जो रेडियस है सर्किल की उसे इंक्रीज करा जा रहा है टेन परसेंट एंड पूछा जा रहा है कि जो टेन परसेंट इंक्रीमेंट हो रहा है रेडियस में इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा एरिया में एंड पेरीमीटर में। तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो सर्किल होता है उसका एरिया क्या होता है एंड पेरीमीटर क्या होता है। सर्किल का जो एरिया होता है हमारे पास वो होता है पाई आर स्क्वायर एंड जो पेरीमीटर होता है वो होता है टू पाई आर. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एरिया है हमारे पास पाई आर स्क्वायर, इसे हम लिख सकते हैं R multiplied by R multiplied by pi. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं x मल्टीप्लाइड बाई वाई के फॉर्म में हमारा जो इक्वेशन है वो कन्वर्ट हो गई है एंड यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो आर है उसमें इंक्रीमेंट हो रहा है टेन परसेंट का। तो यहाँ पे आर में टेन परसेंट का इंक्रीमेंट का मतलब होता है वन पॉइंट वन आर. तो मैंने इसे लिखा one point one R and यहाँ पे मैंने इसे लिखा वन पॉइंट वन आर. जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको न्यू एरिया मिलेगा pi one point two one R square. Pi R square है हमारे पास ए, तो मैंने इसे लिखा ए। हमें न्यू एरिया मिल रहा है ए वन पॉइंट टू वन, मतलब जो प्रीवियस एरिया था उसमें मल्टीप्लाई हो रहा है वन पॉइंट टू वन का। तो यहाँ पे मल्टीप्लायर के कॉन्सेप्ट से हम कह सकते हैं कि जो हमारा न्यू एरिया होगा वो इंक्रीज हो रहा है ट्वेंटी वन परसेंट। पेरीमीटर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पेरीमीटर होता है हमारे पास टू पाई आर एंड जो हमारा आर है वो इंक्रीज हो रहा है टेन परसेंट, तो मैंने इसे लिखा वन पॉइंट वन आर. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं टू पाई आर होता है हमारे पास पेरीमीटर, जिसे हमने पी से रिप्रेजेंट किया था, तो मैंने यहाँ पे लिखा P dash equal to P one point one. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं पी में मल्टीप्लाई हो रहा है वन पॉइंट वन का, तो यहाँ पे मल्टीप्लायर के कंसेप्ट से हम कह सकते हैं कि जो हमारा पेरीमीटर है वो इंक्रीज हो रहा है टेन परसेंट।
इसी तरह से क्वेश्चन कुछ भी पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर पूछा जाता कि हमारा जो रेडियस है वो इंक्रीज हो रहा है 12%, तो इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा एरिया पे। तो 12% इंक्रीमेंट का मतलब होता है 1.12 आर। तो यहाँ पे मैंने लिखा 1.12 आर मल्टीप्लाइड बाई 1.12 आर। जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 1.254 आर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीप्लायर के कंसेप्ट से हमारा जो ओवरऑल एरिया होगा चेंजेस के बाद उसमें 25% का इंक्रीमेंट देखने को हमें मिल रहा है। तो इस तरह से ये जो कंसेप्ट है मैंने अभी आपको बताया, इसे यूज़ करके हम इस टाइप के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं। एक और एग्जांपल है हमारे पास। यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है shopkeeper cheat 8% and again 8% during selling, find out overall percentage of profit. एक शॉपकीपर जो है वो पहले 8% की चीटिंग करता है एंड उसके बाद 8% की चीटिंग वो अगेन करता है सेलिंग के टाइम पे। तो यहाँ पे पूछा गया है कि जो शॉपकीपर है उसको कितना प्रॉफिट होगा, परसेंटेज वाइज ओवरऑल प्रॉफिट हमको बताना है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं मल्टीप्लायर का कंसेप्ट लग रहा है। 8% इंक्रीमेंट का मतलब होता है 1.08 एंड अगेन 8% का इंक्रीमेंट हो रहा है, तो यहाँ पे मैंने इसे लिखा 1.08। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ओवरऑल प्रॉफिट होगा वो इन दोनों प्रॉफिट का मल्टीप्लिकेशन होगा। तो यहाँ पे जो हमें नंबर मिल रहा है, हमें जो क्वांटिटी मिल रही है वो मिल रही है n equal to x multiplied by y के फॉर्म में। तो यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया 1.08 को 1.08 से, तो यहाँ पे हमें मिलेगा 1.1664। एंड यहाँ से आप देख के इजीली बता सकते हैं कि यहाँ पे जो प्रॉफिट हो रहा है वो हो रहा है 16.64% का। तो जो शॉपकीपर है उसे ओवरऑल प्रॉफिट होगा 16.64%। यहाँ पे आप ध्यान रखें दो बार प्रॉफिट हो रहा है 8% एंड 8% का, तो आपको इसे ऐड नहीं करना है। आप ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा 16%। ये जो ओवरऑल प्रॉफिट होगा वो होगा 1.08 मल्टीप्लाइड बाई 1.08 के फॉर्म में। तो यहाँ पे हमारे पास जो प्रॉफिट निकल के आएगा वो निकल के आएगा 16.64%। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। और नॉन टेक का रिस्पॉन्स इतना अच्छा नहीं आ रहा है, अ, मुझे लगता है कि शायद आप लोग टेक्निकल पढ़ना चाहते हैं पहले, तो अब मैं नेक्स्ट वीडियो में टेक्निकल कोई सब्जेक्ट उठाऊंगा एंड उसे कंटिन्यू करूंगा। जो नॉन टेक सेक्शन है उसे हम बाद में कंटिन्यू करेंगे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं, कोई डाउट्स हैं इस वीडियो के रिगार्डिंग, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो मैं फिर से कहूँगा इसे पहले सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उनके भी कंसेप्ट यहाँ से क्लियर हो सकें। Thank you.